आज के लेक्षर का आगास करते हैं लेक्षर नमबर 14 और आज हम चैप्टर 2 कल हमें कंसेट कम्लीट कर लिये थे आज उनके क्वेस्टन लर्निंग अब्जेक्टिफ केंट पे जो क्वेस्टन थे वह हम डिसकस करेंगे और प्लास एंडिसक्व करेंगे लेकिन से पहले क्वेस्टन के लिए प्लिए और और तो फिर नमैंके यक्षर का आज हीं वह सब्रस्टे हैं कि लिए सब्सक्राइट करना नहीं है यह क्टमीलिम्टर各 क कैम сюжет क्णा के लिए। टीक है टेबल किस टेबल में था टेबल बी टेबल सी और टेबल डी में इनका मक्सद ही यह है क्या कि यह इनके लिए असानी हो यह सानी से डाउनलोड करें और उनको एजटी साहे सब्मिट करवा दें लेकिन सब्मिट करवाना लाज़मी है को क्यों सब्सक्राइब सब्सक्राइब के रहे चारे मेमिरंडम ऑर्टिकल्षच्च्ट्ट मेंड़की अथय इस्ध regi Adamando जाते हैं तो यह एक तरह से heard how जाता है हो जाता है सारे मेंबर्स का एक दूसरे के साथ किया कि इस memorandum और आर्टिकल्स के मताबिक ही company को चलाया जाएगा यानि जो तरीका कार memorandum और आर्टिकल्स में लिखा गया है उनी तरीका कार के मताबिक company को चलाया जाएगा अचा इसमें आगे उसना लिखा हुआ है बाइnd होंगे company and members as if they have signed by members as if ऐसे जैसे होते हैं उन्होंने साइन नहीं किया होता है आपको पता है वारिजिनली वाले होते हैं जो बात में आने वाले सब्सक्राइबर्स को सबस्क्राइबर्स करने मेमरिंडम और आर्टिकल्स के मताबिक करने हैं कि और आपको सुरत में क्या होगा यह समझागी पहला सबस्क्राइबर में कौन से पैसे करने होते हैं वो जो उन्होंने अग्री किया था कि हम शेयर्ज घ्री देंगे तो उसके पैसे नहीं पे करने हैं आहाल था मनी पेबर बाद सब्सक्राइबर अगर लिखा भी हुए एस पर इस अंडर्टेकिंग इन मेमरेंडम शल भी एडेट द्यू तू हिम जैसे ही कंपनी का मेमरेंडम और आडिकल इस्टर हो गया यह जो उसने पैसे अगरी कियो थे यह लोगों बन जाएगा कि उसने कमपनी को अदा करने है पैसे जल थे कि अध मिनने किया अगर कि यह गर किसिने यह शीर मेंट की वाइलेशन की यादि किसी मंभरनेंडम और आर्टिकल की बात ना मानी यह य तो उसे पैनल्टी होगी लेवल मन के असल में कि एक पैनल्टी ओफ लेवल मन के एक्प्लीन करने 2017 से पहले चो कम्पनी जाडियनस 1984 होता था ना इसमें हर प्रवियन की लाइदा पैनल्टी होती थी किसी की 500 किसी की 5000 कि पैनल्टी को स्टेंडर्डाइज कर दिया उन्होंने पूरे लाव में जितने भी पैनल्टी थी उनको तीन हिसों में क्लासिफाई कर दिया लेवल वन पैनल्टी छोटी लेवल टू और लेवल त्री अब एक्जेक्ट मुझे इनकी माउंट याद नहीं कि हमारे स्लेबस में लेकिन लेवल वन की शायद कोई 50,000 तक है लेवल टू की है 500,000 तक है शायद वो पर दे के साथ सभी पैनल्टी पढ़ती है और लेवल त्री की ज्यादा है वो शायद करोड़ों मुझे एक्जेक्टि इमाउंट याद नहीं लेकिन ये स्टेंडर्डाइज कर दिया अब इ जो कम सिगनिफिकेंट ऑगलेशन होती है उसके लिए लेवल वन की पेनल्टी जो तससे थोड़ी अपर लेवल की होती है वाजए्यों मॉडेरिट लेवल टू और सबसे से ज्यादा संगीन वाइलेशन हो उसके लिए लेवल 3 की पेनल्टी होती है है हमारे लिए सिरफ लेवल 1 लेवल 2 लेवल 3 यह याद करना काफी है आगे इनकी मांट से याद करने की जरूरत नहीं है ठीक वैसे किसी दिन मैं आपको आपके नॉलिज के लिए शेयर कर दूँग लाइद है उसमें पेनल्टी इस लाइद है वो कम्णी जैक्ट परी पेनल्टी नहीं उसको लाइए जी और की क्वेस्टारीशन को अगर कमनी का में में रिटिकल्स आल्टर किये गए उसके बाद 28 तारीश को किसी मेंबर ने कापी मांगी में में इंडिकल्स की तो चाहिए कि पुरानी वाली एगर यही वो कहा रहा है कि आल्टर्षन के बाद जितने भी कपी आप इशू करेंगे वो आल्टर्ड वाली ही इसू करनी है धालर को अब शाना चाउत है कि पेनल्टी में तो होगा है कि लाइबल कौन होगा कंपनी भी और आफीसर भी इसलिए कंपनी को भी लाइबल करा दिया है यह कंपनी का भी डिफाल्ट समझा जाएगा और उसका भी पर सकते हैं प्राइबल कर सकते हैं यह परसनली और प्रॉक्सी वाला अभी फिलहाँ लियाद कर लेजिए यह हमारा टापिक आएगा मिटिंग्स वाला इसमें हम study करेंगे कुछ type of resolutions ऐसी होती है कुछ voting का types of voting ऐसी होती है जिनमें सिरफ जो लोग present है वो ही vote cast करते हैं और कुछ voting system ऐसे होते हैं जिनमें जो लोग meeting में मुझूद नहीं है वो भी किस ना किसी तरीके से vote cast कर लेते हैं वो किस किस तरीके से वोट कास्ट कर सकते हैं वो फिर मिटिंग वाले चैप्टर में पढ़ेंगे अगर अपने आर्टिकल सब्मिट करवाई हैं तो उसके लिए लाजमी नहीं के जो टेबल ए में लिखे हुए हैं सारे के सारे उस आर्टिकल में हो जो कमपनी जमा करवा रही है हाँ हो सकता है सारी लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि जो जो कंटेंट्स जमा नहीं करवाए वो कमपनी पर अप्लाई ही नहीं होगे हमने यह पढ़ा था अगर पूरे का पूरा आर्टिकल जमा नहीं करवाया तो पूरे का पूरा आर्टिकल टेबल एवाला लगेगा लेकिन अगर आदा आर्टिकल जमा करवाया और आदा नहीं करवाया तो जो आदा नहीं करवाया ना वो टेबल एवल जो आदा जमा करवाया वो तो वही जोखु जमा कर रहा है वही अप्लाई होगा लेकि जो जमा नहीं करवाया है तो जो कंपनी ने जमा करवाया होगा वह अप्लाई होगा कंपनी ने अपना होगा उसे में चेंज कर सकती है जैसे टेबल ले वाला है उसमें घर लिखा हुआ कि कंपनी लेकिन अगर ऩौन से वाला अपला करेगा बहुतां तो अगर डेक्टर कंपनी अपने अ धिकल्स जमा करते हुए दरेकर थेचानवा खाली सोड़ए होती है तो फिर जो पर लिखिया हों है टेवले में वह अप्लाइए होगी थी और की क्वेसा है कोई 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 सब्सक्राइब की तरफ चलते हैं हम रिटन क्वेस्टन की तरफ क्वेस्टन नाइन दा कम्रीज एक रिक्वाइब लाइट एक इस नंबर ऑफ रिक्वार्मेंट हो जाएगी तू नहीं कर सकते हैं और फाइफ इसको फिक्स कर सकते हैं फाइफ निफ्टन लेकिस्ट अग्ट लिख इसमें पर फिक्सक्राइब फाइफ में कंबी एक्वार्मेंट कुरी हो रही हैं इसलिए यह कर सकते हैं पाइफ टू नहीं कर सकते हैं टेन टेम आफ यंग इंगी निचिनियर्स इस प्लैनिग टूिंब इंकॉड्ट अ प्रिबाने प्राइब लिपनें विच वूब्टम इस बिइस्टी registration and signing of articles of association advice the team of engineers in respect of the above matters in the light of companies at 2017 किन मैंटेस के बारे में अद्वाइज करना है आर्टिकल की साइनिंग रिजिस्ट्रेशन और साइनिंग आपिकल की रिजिस्ट्रेशन के बारे में करना है और आपिकल के साइनिंग के बारे में गाईड करना है registration के बारे में guide कीजिएंगेनियस को कर रिजिट्र करवा ले हैं वह खरवा ले हैं वह आषिकल जे को एजिस्ट्र करुआ भी सकते हैं और नहीं भी करवा सकते हैं अगर वह आर्डिकल्स नहीं रिजिस्टर करवाते हैं तो टेबल ऐ एप्लाई हो जब आर्डिकल्स बिलकुल रिजिस्टर नह baş पूरे का पूरा या अगर लेकिन आ failing जए लेकिन ऀुन में कुछ बाते ना लिखी जये जिए जो की टेकल्स फीर फिर भी टेـ बले पार्शली होगा यानि जो चीज़ डिसकस्ट नहीं उनके साफ से प्लाई होगा क्लियर यह रिजिस्ट्रेशन ओफ आर्टिकल समझा गई क्या यह कमनी लिम्टेड़ बाइशेर बनाना चाहते हैं तो रिजिस्ट्रेशन आर्टिकल समना डिसकस्ट कर दिया करवा भी सकत में और में नॉट रिजिस्ट्र ओर जिस्ट्र नहीं करने तो क्या होगा वह भी बता दिया साइनिंग है आज सब्सक्राइबर साइन करेंगे और अपने परटिकलर लिखेंगे और एक विट्नेस उसको टेस्ट करेंगा कि साइन इन्होंनी जाए ठीक है और उसका भी इंप्लाई इनने ब्रोक्रेजंट और आपको पता क्या होता है आपने श्रॉक एक्सेंज में एकर शेयर सेल या परचेस करने हैं आप डिर्यक्टली जाके शेयर सेल परचेश नहीं कर सकते आपको किसी ना किसी ब्रोकर के पास अकाउंट खलवाना पड़ता है तो यह इस नहीं और फिर अपने क्लाइंट को गाइड करते हैं जिनने इनके पास कांट कुलवाई होते हैं कि कहते हैं एंड ही वांट्स टू प्रिपेर सम रिपोर्ट्स और रिक्वेस्ट ऑफ सम् पॉडेंशल इंवेस्टर असफारे कंपनी नेम्ड एज एरिजोना ग्रिल एक रिपोर्ट पिल्पेर करना चाहता है किस कंपनी के लिए घरिजोना इंवेस्टर को इनवेस्टमेंट करनी चाहिए इसके लिए उसे नई सट्रेश कटींड ऐस्द टरे िनके यह किसी केस में भी कि मैंय कोपीमेरियंटरम रॉर्टिकल की प्ते 2020 एक मार्ज को सब्सक्राइब 10,000 शेर इच ओफ रपीज 10 पर शेर ऑफ दा कमपनी उन्हें देटी कि वह दस हजार शेर इच ओफ रपीज 10 पर खरीदेंगे सब्सक्राइब करेंगे डिसकस टाइम पिरेड ऑफ पेमेंट बाइ सब्सक्राइबर अब यह तो एक डेट डियू हो गया ना जो उन्हें पे करना है कितने रसे में पे होना चाहिए विदिन दा पिरेड आइस स्पैसिफाइड बाइ कमिशन ठ यह तो हमारे हो गए क्वेस्टन्स अब क्या खरनाम लें से क्यों शाबश जीजी जी जी और ला की कोई भी रिक्वार्मेंट होती है तो याद रखे कम्पनी तो लाइबल होगी ही होगी सम टैम्स जो employees होते हैं वह भी लाइबल क्योंकि असल में जो वाइलेशन होगी है कमडी के विखाव पे होगी है हमारे एक रूल होता है इंप्लॉई के किसी भी एक्ट के लिए इंप्लॉयर लाइबल होता है चाहे उसका डिरेक्ट इन्वाल्मेंट हो या ना हो तो यह तो हो सकता है बाद उकात के कोई वाइलेशन ह तोई और employee liable नहीं है employer liable ठीक है employer तो इन रही केस लाइबल होगा अगर ज्यादा स्वेरख ऐधार किस है या negligence का कैस है तो फिर employee होता है इंपलाई कभी लाइबल होता है या थी नहीं होता लेकिन इप्लाइर खुर भी कि इसलिए आप देखते होंगे कि बाद उकात वह कसूर डिरेक्टर्स का होता है अफीसर का होता है लेकि वह कह रहाता है पेनल्डी कमनी भेकर रही कि जी स्टार्ट करते हैं कि कहरा है सेलेक्ट दा मोस्ट अप्रोप्रियेट आंसर फ्राम दा आप्शन अवेलिबल फारीच फाल्योविब इसकाइश मोस्ट अप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रेट का मतलब क्या है कि यह बीज़िए भी ठीक और नीचा आलोफ दीबाव मुस हालांकि यह और भी पी थीच एसीपाइश लेकिन पोस्ट प्रोप्रोप्रीट आप्शन को अग प्रतार्ट करतें पहल आप ऍिर्फेंट अप्षिन क्या है अच्छा यह स्टेच्योट्री डेकलेरेटिंग नहीं पूछ रहा हूंग वह डिक्लेटरिकरता है तक प्रस्टेच्हें नहीं के इस द्हएंग्ड मेज़ि और तरहां भुट। compliance with requirements of companies act वो वाली पढ़ा नहीं था और भाई जब डाकुमेंट करवाने के लिए इस्टार के पास कौन कौन से डाकुमेंट करवाते हैं बताइए सरा चार चार बताइए दो तो बड़ी असानी से बता देंगे आप कौन से बागी के दो कौन से डेकलेरेशन और चोती कौन सी जी एड्रेस फार कम्यूनिकेशन कर्स्पोंडेंस प्रॉस्पैक्टर्स क्या होता है मैं सॉल्फ कर दिया आप नहीं लेकिन उसमें एक लफ़ा इस्तमार वो भी तो समयना चाहिए हमें प्रॉस्पैक्टर्स का जब भी एक पबली कमपनी लिस्टेड कमपनी शेयर इशू करती है तो वो अखबार में इस्तहार देती है जब भी एक लिस्टेड कमपनी शेयर इशू करती है तो अखबार में इस्तहार देती है कि आईए हमारी कमपनी के शेयर करी दिये और उसमें कमपनी के बारे में कुछ इंफरमे प्रश्प्रोंट चाहिए अगे चलते हैं एक पर संग में एक एप्लीकेशन इन स्पैसिफाइड फार्म एड मैंने इस पैसिफिए फीट तुद इस राव फार्शन ऑनी रिजर्वेशन वह एंडी ने अगर रिजिस्ट्रेशन हो जाए कितने अर्षे के लिए रिजर्व होता ने सिक्षी डेज कह रहा है आप्लीकेशन रिफ्यूज बाइद रिफ्यूज रार अगर अप्लीकेशन रिफ्यूज कर दे एगरेड परसंट में प्रैफर एन अपील टू कमिशन किते दिन में विधि नोटीफाइड करने के लिए अशां राफिस चेंज करना हो तो पंद्रा दिन में रिफ्यूर को बताना होता है नइट देज भी था तो पता तो चल गया हमें सही option किया है लेकिन बाकी option को भी डिसकर लेना चाहिए कलियर तो इसके difference as to the procedure are requirements of law which class can be say कह रहे है ना name class की alteration किसी और तरीके से होगी principle line of business की class किसी और तरीके से alteration होगी अर्जिस्ट्र आफिस वाज किसी और तरीके से होगी कह रहे है which of the following class cannot be altered in the life time of company subscription class ठीक है name class change हो सकती है liability class हो सकती है सब्सक्रिप्शन हो सकती है नेम क्लास हो सकती है जैसे आपको पता हो नेम क्लास कैसे होती है बताइए नेम क्लास कैसे होती है बताइए नेम क्लास के दो तरीक्ये तो बताएं एक रेक्टिफिकेशन बाइजिस्टर और एक चेंज वा एक कंपनी आप रेक्टिफेकेशन बाहर जिस ट्रार बता दीजिए उसमें तो नेम रिजर्फ करवाने की जरूरत नहीं है नहीं नहीं याद करके आए क्यों नहीं याद करके आए जी भाई आप बताईए पहला देना आपका आप अगर नेम डिसेप्टिव यहां क्लोजी रिजेंबल करता एक्जिस्टिंग कमनी से तो रिजिस्टर नोटिफाई करेगा यह बता क्या रहे हैं मैंने यह तो नहीं पूछा कि वह कुछन से नाम है जो प्रहबिडिड है यह रिस्टिक्टिड है अच्छा अगर अच्छा आप यह कह रहे हैं कि अगर रिजिस्टर हो जाए इस नाम से ठीक है अगर रिजिस्टर हो जाए तो फिर रिजिस्टर कहेगा कि नाम ठीक तो कमपनी क्या करेगी 30 days के अंदर अंदर नाम चेंज करके रिस्टार को डाकुमेंट सब्विट कराएगी और अगर 30 days में नाम चेंज नहीं करते खुद ही कर दे और क्या करेगा खुद ही किसी नाम से कंपनी को रिस्टर करके सर्टिफिकेट ओफ इंकार्पॉरेशन इशू कर देगा शाबाश और अगर कंपनी ने खुद नाम चेंज करना हो पहले नेम रिसर्ब करवा जाएगा स्पेशल एजलुशन आल्टर्ड मेमरेंटे सब्विट करवा जाएगे अपलाई कितने अपलाई करने के लिए कि टाइम पीरिट है अचा और फिर न्यू साडिक्योट और एक और बीचीज नाम चींज हो आटा नियू नेम के साथ और ने हां जी बेलकुल यह तो होगया नेम क्लास अब रिजिस्टर आफिस क्लास भी तो है उसमें उसना लिखा अपिस क्लास भी चेंज हो सकती है यह कह रहा है तीन सिटीन सिटीन ने एक है एक है जालväा बियान देने में को त्यार हूं के एक है इसलिए कि जो बाकी की चैंश है ना वो चेंज इन जिस्टरर आफिस क्लास नहीं यह वो चेंज जिस्टर आफिस क्लास नहीं है जिस्टर आफिस przede सुटहिश्el न imp forum प्रविन्स वाले प्रवेंस वाले ठीक है एम्सीक्स दोडर करते समय रखार बड़ा सान है बताइज वो पास हुई स्पैशल अश्मेश्म पास वही बागे बागे किसके पास कमिशन के पास कमिशन ट्रिक त्यार बैटा तो उसने क्या किया आर्डर इशु किया having regard to interest हो पहले members और क्राइटर की इंटरस्ट को बाच करके order इशु किया order की कापी 7 दिन के अंदर कमणी ने तीस दिन के अंदर अंदर इस ने आर्टर मेमरेंडम इस्यू कर दिया और रिकार्ड सारा नियू रिस्ट्रार को ट्रांसफर हो गया और लाइबिलिटी क्लास यह भी चेंज हो सकती है क्या अगर फर्स कीजिए कमणी लिम्टेट वाइगरंटी है उसमें लाइबिल की लाइबिल्टी को इंक्रीज किया जा सकता है उससे पूछ के स्पेशल वेज्टर पास करनी पड़ेगी लेकिन उसे उसके शाबाज तो यह हमारे थार्ड एंसे क्लियर हो गया फॉर्थ पर चलें नहीं राइट के लिए तो पुरी के पूरी क्लास की मनजूरी लेनी पड करते हैं अब बैसिकली स्फ राइट के लिए वह पहले इसमें राइट के लिए हैं वह डिपेंड करता है अगर आप किसी एक इंडिविज्व की चेंज कर रहे हों तो उससे एगरिमेंट इन राइटिंग लेना पड़ेगा और अगर कोई क्लास की लाइबिल्टी चेंज कर आपकि लेगा और जब राइट्ट वेरी किरवात तो कुरें क्लास मेंचल करता है कि क्लास एक लास भी किलास बी के राइट्स को वेरी किया जाब य क्या अट्रइट सो और शिफ निवेडिकर निमिटेट डिस ऑस दिटे शिट उप इस फम गुज्वेवना टो लाओर धि TTL must obtain consent of character who are entitled to object and obtain prior approval of commission ये तो उस वरत करते हैं जब class change हो रही हो बी गिव notice of change to the commission within a period of 15 days after the change नहीं ये करते तो है लेकि रिजिस्टरार को शावज ये भी गलत सी अब्टेन approval of the registrar prior to shifting office registered office नहीं prior approval थोड़ी उसको बाद में प्राइब प्राइब रोल लेना हम तो बाद में सको नोटिस दें 15 दिन बाद गिव notice of change in situation of the registered office to the registrar within a period of 15 days after the date of change तो ये डी जे टीक है पूर का correct option क्या है डी next for registered office class the province are the part of Pakistan not forming part of provincial be mentioned for example if the company proposes to have a registered office in Islamabad they will write in their memorandum that registered office will be stated in province of change in Islamabad in Islamabad yeah I mean see see option was part का नाम लिखा जाएगा वो पार्ट को नाम लिखा जाएगा वो पार्ट कों साथ C Islamabad to see option correct बारे six the first class of the memorandum is the name class of company which contains the name of company with the addition of appropriate parentheses choose the incorrect parentheses नाम के साथ कुछ words add होते हैं ना company limited बगारा limited बगारा limited बगारा बाई जोगार जाएज आपने से कौन सा गलत है आपडुला प्राइवेअ डिजा प्राइवेट कमने ही रहीम करांटी लिम्टेड दी पिएल सी एफ पबिलिक लिम्टेड कमने ही नहीं नहीं अगर ये पॉप्लिक लिमिटिट साही होता तो फिर क्या निखते वह बना थे कोई पीएल सी के लफज रख से कुछ भी नहीं बना पाकिस्तानी लाओ के मताबर, यूएसे को साइद उसमें पीलसी बनता हो, यूएसे में जो पॉप्लिक लिमिटे कम्पनी तो होती है उनके नाम की साथ पाकिस्तान में नहीं लिखते हैं पाकिस्तान में क्या लिखते हैं इसलिए निक्स सेवन एवरी कंपनी शल सप्लाई विदिन पीरिड आप 14 देज एक काफी ओंडम एंड आडिकल्स अफ कंपनी अपोंड़ रिक्वेस्ट एंड पेश्क्राइब आमाउंट टूइट्स क्राइडिटर्स डिरेक्टर्स अच्छा इसका मतब है कि जब मेंबर्स अप्लाई करेंगे तो उसके विदिन 14 डेज उनको मेंड़ आटिकल्स की काफी मिलेगी तो 15 डेज में क्या करना होता था तो उसको 15 डेज में नोटिफाई करते हैं और 14 डेज में नहीं है और जब कोई मेंबर और आटिकल्स की काफी देना चाहें उसके लिए टाइम फोर्टीन डेज नहीं है अगर आप ने दिर 14 का 15 डिवदर 15 का 14 लिख दिया ना आपको मार्स नहीं मिलेंगे यह वरा नंबर कर बाकी के क्वेशन के मार्स मिलेंगे इसके नहीं मिलेंगे यह ज़ेंगे रखिएगा मात ठीक एट वाट टाइप फ्रेजलुशन इस रिक्वाइट टो चेंज कमपनी जेम इस पैशल रेजलुशन नियु और दिवाट नियुक्त अब करने के लिए पहले चोदा दिन पहले नोटिस बिजा जाएगा मिटिंग जब भी काल की जाती है किस दिन पहले नोटिस बि जी तो क्रेक्ट आप्शन में क्या होई एए इस पैशल आजूशन जी कंपनी है जमीन डॉट कॉम अगर अपनी का नाम एक होता है प्रोड़क्ट का नाम ठीक है बाद वकाद से कंपनी कुछ और होती है उसके डिफिर्ट के नाम के साथ बर्ड लिम्टेड नहीं आना चाह वो फिर शायद कंपनी के तोर पर रिजिस्टर नहीं होगी ठीक है आप वैबसाइट पर जाकि उसका सेटस देखिए रियाद रखिए कंपनी के नाम के साथ वर्ड लिम्टेड आना चाहिए इसके साथ बड़ा करके जहां पेपसी उसके साथ लिम्टेड नहीं लिखा होता ठीक है लेकिन जहां पर वो नाम नहीं चाहिए लिखा तो उसके साथ वर्ड लिम्टेड आ रहा होता है आगे चलते हैं इन रिलेशन टू कंपनी अर्टिकल्स असूसियेशन विच्छ फालिंग इस इनकरेक्ट विच्छ फालिंग इस इनकरेक्ट इसका मतलब क्या है जो ग तो हमने तो इनकरेक्ट को ढूडना है यह भी नहीं चुणाई समय शीड़ आर्टिकल्स फालिख वर्म कंट्रेक्ट बेविन मेंबर एंड कंपनी एड़ अमंग देंग्सल यह भी साहिए इसको नहीं उनना दी आर्टिकल्स अशूसिशन में भी चेंगा और्दूरी क्राइट दूंदी हमने क्राइट कहता क्राइट दूंदी इसमें क्या बात कोई बात टैन इफ एक कमणी चेंज इस नेम फार्म नेम इस रिक्वाइट तो बी मैंचेंड अलॉंग बिदा नियू नेम फारे पिरेड़ नाइंटी डिएस फॉम्धी डेट ऑफिस्ट्रस ऑफ यह तो आपको याद होगा 120 बात पढ़ी है नहीं पढ़ी कि एक साल सथम होने के कि अधिस दिन के अंदर कमणी ने मीटिंग करवान ही यह नहीं पढ़ा हुआ ओके ठीक है और एक साल की बात नहीं पढ़ी हुई ऑके नहीं तो क्रेकर अप्शन क्या है मारी एक नाइट एक अब और आगया दर नेम इस रिक्टिफाइड और चेंज विदिन पीड़ों नहीं करेगा तो बहुत कर देगा तो बेटर यहा कि खुदी नाम सेलेट करने 15 देस तो नहीं है 15 देस में क्या होता है लिए पढ़ा हुआ कि साल होने के एक सब बीस दिन के अंदर कमणी ने मीटिंग कर वानी है यह नहीं पढ़ा आप चले तो थर्टी डेस पढ़ा हुआ क्या पड़ा हुआ है 30 days में क्या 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 करना होता है अपील डिरेक्टर ने कमदी का नाम रेक्टिफाई करना है जब कमिशन का अर्डर रिजिस्टरार को तीस दिन में दिया था और क्या तीस दिन में करते हैं नाम करना है और रिजिस्टरार के किसी डिसियन के खिलाएँ अपील जब फाइल करनी होती है इसके लिए 30 डेज का काम ऑड़ाएँ इवर कंपनी के किसी फैसले के किलाफ को पील करनी हो तो उसके लिए भी तीस दिन का टाइम यह नहीं पड़ावा चले ठीक है अब आगे चल फाना नाम कितने दिन तक लागे नाइटीडेइस हमदिस निन थे नहीं पड़ा हुआ कि साल हम आप होने के एक बाद एक सब्सक्राइब यह तो नहीं पड़ा निप आप तो फॉलिंग आपका ते आपका डिरेटर्स बढें डिसक्रशन ही वोटिंग सर्पोटिंग सोटे के यह मोले ज!? पिया इंवल डितने लाइन्वल रिपोर्ट पोय। मे नहीं है और ना ही इन्वल सेल्ज रिटरन है रिटरन से वो कांटिंग में जो एक्सपर्ट होना है मैं किसे में सेल्ज रिटरन आ जाती है यह वह भी नहीं है यह कोई सफाह होगा पता है इसमें क्या लिखते होंगे थर्टीन एक अपनीज चेंजिंग इस एजिस्टर्ड आफिस क्रॉम गुलगर्ष्ट का लोनी टू बुखारी का लोनी विदिन दा सिटी अफ मुलतां विश्टाफा फालिंग रिक्वार्मेंट सार एपनी केपल सेम फिटी में है रिजिस्टर को मोटिवे करना है स्पैशल इसमें पास करनी है कमिशन से कंफरमेशन लेनी तो सिरफ वन तो वन को ठीक कर दो असल में ऑप्शन जो मैंने स्लेट करनी है यह वन टू थरी नहीं है वह एवी सी है तो इसमें कौन सी एव बंदों निवानी सिरफ यही काम करना बाकी दो की जरूरत क्लियर आगे चलते हैं एक एक अंपनी इस चैंजिंग इस रेजिसर्ल्व depends from लार पंजाप से आपको बता ही कि हो कि क्योंकि यदे शाय हो ऐसको बतार ना लाहूर ने वाक्या? लाह॥ पंजाब परमिस में तू मुल्तान ये भी पिंजाब प्रोविस में कमदी लाहूर से मुल्तान शिफ्ट होना चाहती है विश अफ़ता फालिंग की रिकॉर्मेंट आप्लिकेबल अब देखें यहां पे मैंने वान एंट यह आप्शन स्लेक्ट नहीं करनी यह वाली यह नी स्लेक्ट करनी को एभी सीडी में से स्लेक्ट करने तो हमारी क्रेक्ट आपशन क्या होगी आगे चले नेक्स एक कमदी सेंजिंग इस रिजिस्टर्ड आफिस फ्रॉम मरदान अच्छा यह जो नाम आ रहे ना यह याद कर लें हो सकता है एक्जाइम में वह इनी सिटीज के नाम दे दे लेकिन आगे नाम आगे हमें तो पता है कौन सा किस में है फ्रॉम मरदान टू कोईटा ब्लोचीस था विच आप्लीकेबल नोटिफाइट रिजिस्ट्रार पासे राइस स्पैशल एजिशन गैट कंफरमेशन फ्राम कमिशन पेटिशन यही करने हैं तो कौन सी आप्शन करनी है तो मैंने वण तू यह आप्शन इन तीनों को टिक नहीं एक लिए लिए बेर किया होगी hai वाण टू थ्री नहीं एक से तीन एक से तीन क्योंकि प्रविंस टू प्रविंस चेंज हो रहा है कलियर यह आज हमारा चैप्टर टू कम्रीड हो गया और फिर उसके बाद हमारा कुए यह तो आपका टेस्ट भी है यह जाप्टर ना भी है ठीक है ठीक है और इसका पार्ट बाइं अच्छा कल के लेक्च्छर में एक तो टेस्ट वान की डिसकेशन होगी ठीक है वह मैं टीए के साथ डिसकेशन करूँगा और फिर उससे पहले मैं आपको यह सिखा होंगा कि कैसे अडेंट करनी है अभी तक हमने के सब्सक्राइब करना नहीं न सेखे मैं चाहरा था आपके कुछ बेसिक कंसेप्स ट्रॉंग हो ज करेंगे तो हमारी निस्बत उनको आपकी वीकनेस ज्यादा पता होती है ठीक है मारी निस्बत वीकनेस ज्यादा पता होती है तो इसके बाद अगर आप कुछ मुझसे भी डिसक्रस करना चाहें तो भी कर सकते हैं अगर किसी पर शक्षब होता है टेस्ट मिलेंगे कब एक हफते का टाइम होता है ठीक है एक हफते के बाद मिल जाते हैं अभी एक हफता पूरा नहीं हुआ ना छे अच्छाटा दिन हां जी कल होगा तो कल भी साथ दिन मैंने यह तो कोई बाद नहीं है साथ सात्व याद करते रहे हैं है पेपर से पहले मिल रहा है ना आई के पहले मिल रहे हैं वा ठीक है खरी आज क्या लेक्चिर यहां पर खत्म करते हम आ है